अक्सर लोगों के बीच में कन्फ्यूजन देखने को मिलता है कि iphone ले या Android ले। अगर आप भी इसी कन्फ्यूजन में हैं तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। iphone और Android में से आपको कौन सा लेना चाहिए। चलिए, iphone जो है वो उसको सिर्फ एप्पल कंपनी ही प्रोड्यूस करती है, जबकि Android फ़ोन को बनाने वाली बहुत सारी कंपनी हैं। Android गूगल का प्रोडक्ट है, जबकि iphone जो है वो एप्पल का प्रोडक्ट है। Android फ़ोन गूगल की ऑपरेटिंग सिस्टम Android पर चलती है, जबकि iphone जो है वो एप्पल की iOS पर रन करती है। Android में ओवर हीटिंग की समस्या देखने को मिलता है, जबकि iphone में ऐसा नहीं होता। iphone की जो कैमरा क्वालिटी है वो डीएसएलआर को भी मात दे सकती हैं। हालांकि अब Android स्मार्टफोन को भी इतना ज़्यादा बेहतर कैमरा क्वालिटी के साथ पेश किया जा रहा है कि आप Android के कैमरे से भी अच्छे फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हैं। Android iphone के मुकाबले में सस्ते होते हैं, जबकि Android हर प्राइस सेगमेंट में लॉन्च किया जाता है। Android को अपने मुताबिक कस्टमाइज़ किया जा सकता है, जबकि iphone में ऐसा नहीं होता। Android का जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है वो पुराने फ़ोन पर काम नहीं करेगा, जबकि iphone की जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है वो iphone के किसी भी जो पुराने पुराने मॉडल में भी वो काम करेगा, हर मॉडल में वो काम करेगा। iphone में लॉन्ग बैटरी बैकअप ऑप्शन नहीं मिलता है, वहीं Android में जो है वो आपको लॉन्ग बैटरी बैकअप ऑप्शन मिल जाएगा। ये जो है इतने सारे पॉइंट्स हैं इन दोनों के बीच की जो डिफरेंसेस। ओके, तो आप इसी को देख के जान सकते हैं कि अपने लिए क्या सही है। ओके, iphone जो है थोड़ा सा वो कॉस्टली आता है और Android जो है हर हर पर्सन के लिए वो सही है, मतलब वो बहुत कम प्राइस से भी वो स्टार्ट हो जाता है, इसलिए ये थोड़ा सा डिफरेंस तो है ही। जानकारी अगर अच्छी लगी है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं।